मैया दुरुपदी को जो बरन करके लेकर के अर्जुन गए तो दर्वाजा बंदे मैया ने आवाज लगाया अर्जुन ने मैया दर्वाजा खोलो और उस समय मैया भोजन बना रही थी बहनों भोजन भोजन पर एक भी सेस बात सुलो बिट्या लोगों जिनके घर में रिद्धी सिद्धी हाथों में नहीं है एक बात सिखलो बिट्या लोगों सबसे पहले अगर अपने परिवार में रिद्धी सिद्धी लाना चाहती हो ना अपने परिवार में तो आपके घर में बरक्त होता रहेगा बीटिया लोगों अगर दर्वाजे पर कोई मांगने वाला आ जाए कोई मांगने वाला उसको कभी खाली हाथ मज़ाने देना इतनी आदर करना और रिद्धी सिद्धी जिस बीटिया बहन के हात में रिद्धी शिद्धी है अगर भोजन परिवार भरवाले लोगों के लिए बना है अगर दूप महमान उतर जाएं تو उसे बनाना नहीं पड़ेगा और रिद्धी सिद्धी है लेकिन बहुत ही जब दाल जब दाल जाल दाले दाल देतीन है और दाल देतीन है नमक जाल इतर देके जाने है अब किसम्य पाद टो तेखने है अगाद रगार कोई छोटों बचाई हो एग ठीक भरिये ठीक भरिया घ्लत बाद बैनो इसे रिद्धी सिद्धी चली जाती है रिद्धी सिद्धी चली जाती है एक बात और बता दें इतना बड़ा कारिक्रम जो हो गया है यह तो अलग बात है लेकिन साथ पांच की लाठी खेले का बोलो अगर ये एक साल के बाद कारिक्रम हो तो कैसे हो हम विद्या बताएं आप यहां भागवत नहीं यग हो सकता है इसमें कुछ पैसा लगा एक रुपिया के वन एक रुपिया निकाल के रख दिया और सुनो बहनो और सुनो भंडारा यह नहीं से चार कुना हजार कुना बड़ा हो सकता बिट्या लोगों कैसे जब डाली दानन चलो यह आंटा गूधन च चावल डालन चलो यह मुठी निकाल इक हांटा अलग एक मुठी चावल अलग चुटकी भर दाल अलग एक मुठी चावल एक मुठी आंटा चुटकी भर दाल धीरे धीरे करके तीन सो पैंश्ड दिन मां कित्ती हुई जहीं है कितनों हो जाएगा बिट्या लोगों सोचो य अन की भावना क्योंकि आपका नाम धरम पत्नी है वीट्या लोगों कि बिना धन के धरम हो नहीं सकता बिना धन के धरम हो नहीं सकता याद रखना बिना भोजन के भूख जा नहीं सकती जब तक भोजन नहीं किया जाएगा तक भूख नहीं जाएगी इसलिए बिना धन के धरम नहीं संभम है और कहते हैं जो लोग धरम की रच्छा करते है धरम रच्छत रच्छता जो धरम की रच्छा करता है धरम उसकी रच्छा करता है बो शांचे धरवार की इतना समझ लेना एक गाउमे भी कारिक्रम चलाता 14 दिसंबर से तो वहां कारिक्रम चल आथा तो वहां का मामला बड़ा गनर बर देखो और कुछ लोग आथ पंडित लालची हो तो लालची नहीं हो तो लंबी पूछ बद लालची हो तो लंबी पूछानद आपको क्यों हो जनावे वाली अपनी तु जैसे तैसे कोई बात नहीं यह लंगी पूछ लगी है गम तो इस बात की है तो वहां कारी करम किया चार दिन होई गए बड़ा हमानमन धन्वां गम जो हम कहा है नमन धन्वन बड़ा हम लगण बड़ा तो उन्होंने का महाराज चि पैसा आई रहो अब हैं पैसा ही है तो बोले कैसे हमारे गाउं उपरा चड़ी वालों विल्कुल भिल्कुल हम आपको बात प्रमानीद करें चौपधा दिसम्बर की में बात बता हूं इसे बहुत कोहिरा गिर तो क्या प्रमारे गाउं के एक आदत है देखाई फलाने कि इ दो उन से हम काईं हों कम ना इसा हम इतर ने दें हैं! बिलकल प्रमारीत बाद तो फ्ला ने नेका तो महाराजीु युग हुद कम हमयों है शुरू करी किं नहीं तो सबसे अच्छा लगा अच्छा इसलिए लगा क्योंकि एक दूसरे को धरम पर आगे बढ़ाने के अगर तुम इतने दोगे तो हम इतने देंगे तो अगर इतने दोगे तो हम इतने अश्य धरम का कारी चलता रहेगा मेरी बात चली है कि अरजुन द्रोपदी को लेकर के गए हैं और मईया खाना बना रही है और कहा अरजुन ने मईया दरवाजा खोलो देखो बस्तु लाएं हैं देखो हम क्या लाएं हैं तो मईया ने सोचा रोज वीचारे मांगे मूंगे कि लावत हुए तो वाई चुटकी बति जाए दाल वोइबटी जाए पईसा होए बति जाए जगा जमेन होए बति जाए आधो लहिन कर रबटे जाए यह तो बड़ी खत्रे आवाज लगाया अरजुन ने मिया जला दरवाज़ा खुलो और जब मिया दरवाज़ा खूल के आई तो देखा क्या अरे वो द्रोपदी खड़ी है नो पैंच पञड़ा वो मिया ने दांत अन्ग बली दबा लिया अब मैं क्या करूँगि अब मैं क्या करूँगी बोली बेटा तुम लिम्टो मुझसे लेना देना नहीं मुझसे गलती हो गई है मुझसे गलती हो गई अब तो बड़ी आपस में लड़ने लगे अब पांचो पांडव सब आपस में लड़ाएं क्योंकि मम्मी ने कहे दिया क्योंकि माबाप की हीसे में सब का हीसा है माबाप ने मैया ने कहे दिया सब लोग बांट ले हो अब भई पांचों पंडवा सब चड़कन लगे कोई कहाई पहले हम द्रोपदी लेए औस भाशम लडाई लाई खरेकं हमें द्रोपदी पहले चाहिए बडी लडाई हो गई कितने में नारद बावा आई गए ए पंडो यह आपस में क्यों लड़ και होत्पम मतला आपस में नार्द बाबा से कहने लगे पांच उपांच न बोले महराज मेरी मैया ने कहा सब लोग आपस में बराबर बांट लो ए तब तो मैया बोल पड़ी ए नार्द बाबा बोले तुम आपस में लड़ो ना आपस में लड़ो ना और नार्द बाबा ने फैसला करवाया यह विट्या लोगों क्या फैस्ला हुने का समय नदवाबाने बंट दिया और सभता समय बंटा किया दृपधी सबके पास पांच-पांच वर्स तक रहेगा किति हम वह तरिक उप प मैं और इसमें जो मिए और तोемся नब से बड़ा वह वहा है घरमराज बोले यसा मतलब पहले मेरे भाई बहनों बड़े मतलब की बात मेरे द्रहम राज कुनों मेरे नाद बावा ने फैश्ला करा दिया कि यह सब के पास द्रोपदी पांच पांच वर्शों तक रहेगी और जब तक एक दूसरे का समय हो तब तक वो एक दूसरे के समय में नहीं जा सकता नहीं जा सकता मेरे भाई बेनों एक बड़ी विचित्र बात है एक दूसरे के समय में ए बस्त्र और मालिया अर्पन हमारे आद्रणी ओम प्रकास दादाजी की तरफ से और सभी को ए मालिया अर्पन और ए बस्त्र दान बहुत बहुत सादवाद बंदन वा अविनंदन भगवान आपके जीवन को मंगल में करे और परमात्मा सदा सुखी रखे उलो सचिदानंद भगवान की जय रुद्र भगवान की जय मैया द्रोपदी ने पेरी मैया द्रोपदी को सबसे पहले धर्मराज ने पाया भईया एक दिन की बात है दीरे दीरे समय वीतता गया समय वीत रहा है और एक दिन भीम के मन में विचारा एक दिन भीम विचारे लगावा एक दिन भीम के मन में विचारे लगावा हमरा पाच्छ समय वे नियरा एक दिन भीम विचारे लगावा हमरा पाच्छ समय वे नियरा एक दिन की बात है बंदो एक दिन भीम विचारे लगावा हमरा पाच्छ समय वे नियरा एक दिन की बात है बंदो एक दिन भीम विचारे लगावा हमरा पाच्छ समय वे नियरा एक दिन की बात वो समय आया समय क्या आया वहिया और जिन ने विचार किया ए विटिया बहनों माता हूँ ज्ञान से सुनना माता हूँ मेरी बात को जो हो राव वो होने दीजे लेकिन कथा पर आध्यान दीजेगा ए विटिया बहनो धीरे धीरे पांच वर्स बीत रहें धीरे धीरे पांच वर्स बीत रहें नमबर आने वाला कि नमबर मेरा आने वाला एक दिन भीम विचार लगावा हमरा पच्छ समय नीज़ावा मेरा समय आ चुका तो अब हम देख लें कि मेरे दादा कहशे रहें ये विचार लगाया भीम ने क्योंकि अब ये नंबर हमारा है एक दिन भीम विचार लगावा हमरो पच्छ समय नियरावा मेरा समय आ चुका है समय क्या आया मेरे भाई बहनों ये मालिया आरिपन डाक्टर साहजी की तरफ से बहुत बहुत शादवाद बंदन अविनंदन भगवान आपके जीवनों को मंगल में करे परमात्मा सदा सुछी रखे यही भगवान समारी प्राथना है कि आप सब लोग एक रहो नेक रहो और इसी प्रकार से सत्संग में गोता लगाओ और दूसरे को भी गोता जान की गंगा में गोता लगवाते रहें तो कि लाइन दिया है है इत है इत जान की गंगा में गोता लगवात क्या चलिए अब दो सब्सकाते बारा बजने बाला कता बढ़ी लम्हां बात क्या चली है कि सबसे पहले दुरुपदी मिली है धरम राज को कितने दिन के लिए ए भाईया ए पांच वर्स के लिए तो अब भीम अपन तैयारी बनावा लगे भीम ने सोचा अब हमान नमबर वावे इन वालो अब हम हों तो देखें भाईया लेकिन एक दिन की बात एक दिन भीम विचार लगावा हमरा पच्च समयनिय रहा राध की बारा बजे धरम राज के जहां धरम राज कमरा में सोवत थे धरम राज गए वो भीम गए और धरवाजे की खिर्कियों दिवार की क्विड़्कियों से भीम जांकने लगे देखे दाडा कैसे रहा थे घ्रो के तेक्सा। क्जा किया घ्रो मेरा तो क्या किया भीम ने भीम ते हम घोना को". तु क्षब में जांकति भैंएxico कि फिञां पर देखागा राद की विरणा बजे द्रोपदी लेटी है और धर्म राज धर्म राज धर्म राज पैताने वैठे हैं कहां वैठे पैताने रात की बारा बजे भीमन दिया खाई यह का यह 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 को चम्हा देखा भीमन क्या परी पलंग जा गईना श्वाववई धर्म राज धर्म राज धर्म राज जही पांव दबावई धर्म राज तेही पाँ दवाँ वैँ दादा भीम मल गये हाँ यह दादा का करती नी दादा तो पाँ दवाय रे हो अमरो नमबर वावय आलो हम शत्री तब भीम सोच रहे हैं अगर जब दादा पाउंद वाई रहे हैं दादा करई चरन से उठाई दादा करई चरन से उठाई दादा करई चरन से उठाई याह महों से लेह कराई याह महों से लेह कराई जब दादा पाउंदवारे और मैं दादा करई चरंसे वकाई या हमों से लेई कराई भीम वापस आई गए अपने कमरमन मन धनमन होई कई लेटी गए दिरे दिरे एक दन भीता दू दन भीता तीन दन भीते चार दन भीते पांत दन भीते चे दिन एक मैना भारा दिन पंदरा दिन भीस दिन अब तो भीम मरे जाए दादा सुगान जाए एकदम विल्कुल से चुआ एकदम तेटुआ बनीगे तेटुआ बनीगे दादा भीम मरे चिंता ग्रेस्त भीम बलवान। चिंता ग्रेस्त भीम बलवान। अरे भाईया भीम दिन पर दिन डुबलाज चले जाओं एकदम जैसे पीलियक रोगी नहीं हो। फूंक मार देओ फुरू से और जान। कोई चिंता नहीं। मैय कुंती देखिन भाईया हमारे बड़ा तंगड़ातं दुरुस्तुरा है। अच्छा महतारी के नजर लल्ला पद भोद्रति रहाते। कि हम तव दव्यू पियावात रोटी देख खाने। मैय का प्यारं अलग है। माहिया ने दएखा भई्या। मामला भणा पूछा भई्या यह तुम्हार स्रीड दुुला पतलग का है। मत्मुछो हम से लेकिन उनके थो चिंतार वनी पाउघवएकी। उनका गम बैठे पाउं दबानों वाली मातारी पूछ रही भाईया बतावों ना लेकिन कोई भीम नहीं बोल रहे हैं कुछ बोलता है नहीं लेओ भाईया दही कई से पीधादा दही कई से कासेत मिया अरे कम से कम जब भीम अपने पाउं दबानों बनाए रहे हैं कि कम से जब भीम अपने पाउं दबानों ग्यानों नहीं पीछे हटो भीम अपने पाउं दबाने की है तब तक तब तक आए करशन जी आई गए करशन भगवान एक दिन की बात कुंति कहा सुनाए भीम नेरा रोगी फातिन परतिन दुबराई एक दिने कनया जी आए गए जब कनया आए गए कुंति मैया बैट गई बोली भाईया कनया भगवान बोले बुआ बताओ क्या भुवा भुवा कहा भुवा ने ये दो बहने थी देखो कुंती एक कुंती दो बहने थी एक का नाम था सुर्ट सिवा और सुर्ट सिवा का बेटा से सुपाल था याद रखना ये भुवा का बेटा था ये दो बहने थी कुंती और सुर्ट सिवा भुवा आखिर बात क्या है क उनकी मईया के आंकों में आंसु आगए, बोले पेचा, मेरा भीम रोगी होता जा रहा है, मेरा भीम, रोगी भीम है, कोई उपाएंब बता हुट बॉले मईया, अब हमेरे पास हमसे ongala bala घर रखिया है, कितना करना, अब हम जाए रहे हो भीम का हमारे वहां भेज देना, हम उनकी इलाज कर देंगे, और भगवान जाने गए, भगवान भीम को बुलाया, भीम को पकरो, इसे यांकी देखा गए, तरह पल्टाओ, भगवान दिक्कत तो बन गई है, बहुत बिक्कत ठीक है, ठीक है मैं यह मैं जा रहा हूँ, भीम अगर समय मिले तो भेज देना मेरे पास में, आये भीम और कुंती कहने लगी ये भीम सुनो कि तात जाओ द्वारी का सिधारी तात जाओ द्वारी का सिधारी तुम्ही बोलाई गए बनवारी तुम्ही बोलाई गए बनवारी तुम्ही बोलाई गए बनवारी पहुचे भीम कर्ष्न के तीरा कहा प्रभु आ वोर नदीरा कहा प्रभु आ वोर नदीरा ए बहनों मेरी मया कुंती ने भीम को बेद दिया ए भीम आज जाओ तुम्हे कनिया बुलाई गए जाओ कनिया बुलाई गए तो महतारी की बात नाए भीम काच सके और द्वारी का पुरी पहुचे ए भाईया और जो द्वारी का पुरी पहुचे ए पहुचे भीम कस्न के तीरा कहा प्रभु आवो उरन आओ आओ भीम आओ बैटो भीम जाक बैठी गए बहुत दुबले पतले भीम है भगवान बोले बहुत तुमा तबियत खराव है क्यों तुमारे हालत बड़ी गंभीर है एक ट्रा सौंड कर दिया जाए इनका बहुत बिमारी लंबी निखली है तुमारे एक समस्चा है तुमारे क्या करना पड़े सुनो भीम ये तुमारा रोग मिट जाएगा एक नुकसा है क्या है एक नुकसा आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा बस आपको चुटके में आपको ठीक हो जाएगा क्या करना होगा बोले भीम बोले महराज अब भीम देखो मूरख बन गए हाँ पर की भगवान क्या नहीं जानता है भीम ग्यानी बन गया, परमात्मा के आगे ग्यानी बन गया, परमात्मा के आगे अपना भेद छुपा रहा है भीम, भगवान जान गया, भगवान कहने लेगे, भीम एक काम करो, एक काम तुम्हे करो, जो तुम्हे करने योगे, जो करिया हो प्रेमसे तो मिटी जाई है रो, अगर मैं जो बताओं अगर तुम कर दो तुम्हारा रोग ठीक हो जाएगा भीम बोले महाराज जल्दी बताओ देर ना करो जल्दी बताओ तब भगवान बोले सुनो कि पूरी हस्तिना उत्तर वो रा और पीपल का ये कबर चखने रा ए भीम आपके हस्तिनापुर के उत्तर सैड में एक पीपल का प्यण लगा है बहुत बड़ा भीम ने कहा हाँ महाराज तब भगवान बोले कही पर राति बिताओ जाएगे तही पर राति बिताओ जाएगे भोराई जय है रोग नशाई भोराई जय है भोग नशाई एक हस्तिना पुर के उत्तर सेड में पीपल का ब्रच बहुत मोटा बहुत पुराना लगा है बोले हाँ कन उसकी साखाएं बड़ी हाँ बड़ी है कन एक डाल पर तुम रात मिताएं दो भगवान की दया होगी तो आपका रोग सुबा होते ही ठीक हो जाएगा आपका बूले महाराज पका बगवान ने कहा जाओ जाओ अब रोग मीटाने आए आए गए भी आगए और पेड़ पर चड़ीकर बैठ गए पीपल के पीपल पर बैठे पीपल पर बैठे हैं आहाँ आये बैठे पेड़ पर जादई सोवईनाई अर्धरात के समय में महतरी पहुंचा जाए भीम बैठे जुगो जुगो देखन पेर पर से इतने आधी रात मैं को महतरी आवो और महतर आया सारे मैदान साफ किया जैसे यहां मैदान है जाड़ो लगाया बिटिया बहनु रात के बारा बजे आव भीम पेर पर से देख रहें भगवान यहां कोई का मीटिंग उन्टिंग लगन वाली यहां कोई मीटिंग लगन वाली आव भीम ने देखा वो महतर ने जाड़ो लगाया कीना साफ जारी मैदाना सारा साथ चमन कर दिया इतने में एक बहुत बड़ा सिंगासन आया और सिंगासन बीच वीच में रख दिया तमाम छोटी छोटी कुरसी आई गई भीम बोले है यह ममलत बड़ा गलबर रात की बड़ा बड़ी है सब चमन सब चमन अब भीम सोचने क्या होने वाला है इतने में क्या हुआ वो जो सिंगासन है तो सिंगासन तो सिंगासन ही है जैसे कोई बड़ा नेता आता है ना तो बड़े नेता की कुरसी अलग होती है छोटे नेतन की कुरसी अलग होती है चोटी चोटी कुरसी रहा हैं तब तक देखा क्या ए भाईया तब तक आये विश्ण महेशा सब तक आये विश्ण महेशा सब तक आये विश्ण महेशा सब तक आये विश्ण महेशा महा काल दिक आल सुरेशा महा काल दिक आल सुरेशा महा काल दिक आल सुरेशा ए भाईया जो चोटी कुर्शी पणी थी वुई कुर्शिन पराक ब्रह्मा जी बैठ गए संकर जी विश्ण जी दिनेशा सुरेश महेशा याच्यकिनर गंदरव काल महा काल इंद्र सब भाईय जी गए अव भीम देख रहे रात की बारा बजे आव भीम देख रहे लेकिन वो जोन मुचा सिंगा संथा जो बड़ी कुर्शी थी वही पर कोई न गई था ना सब अपनी अपनी फाईल ले बैठे हैं इंतर जा रहे सब चोगना है सब चोगना कौन की धर से आ रहा कौन की धर से आ रहा सब चोगना बैट इतने में क्या हुआ दिव्य सिंगाशन जो था खाली दिव्य सिंगाशन जो था खाली दिव्य सिंगाशन जो था खाली तही पर आई भई थी पंचाली तही पर आई भई थी पंचाली ए भईया जो दिव्य सिंगाशन खाली था ना दिव्य सिंगाशन जो था खाली और तही पर आई भई थी पंचाली भई थी ऑच सान जो भइया वची घंचाली्ट ईगर ध्रणा कि आए अधका भाई हाई आउ जैसे द Louपदी आई आई शा-प्रम्मा मिश्णौ महे शुडेतरे मैइश अपना मैइश अपना मैइश झुचंप टीद था पर बदभा समा अज्य से था पंदाकाए बैट यही हाथ इलाया बैठ जाओ और जो ने नेतक इसारे से ने से हाथ फुलाए जो बैठ जाओ अगर घर का इसारा माने लगो तो जीवन बदल जाएगा पुल सचिदानन भगवान की जाया है समझें बात है अगर इतने इस सारा घर का मानलोप ने बड़े बुजुर्गों का तो जीवन बदल जाएगा जीवन बदल जाएगा ए भाई बहनों जीवन बदलेगा आज मैं याद रोपती ने सब लोग बटो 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 हाँ हूं पूशा सबसे निजा निजा धर्मा और कहा सब नने आपन कर 예ई यह आपन जी झि आमने घळ को काम डिया थो फैल पूरियो गई हमांता जी ले चाहा अब्षा जाये लें मांता जी हो चाल विस्रों जी हा तुम्हारों काम वारी फैट बड़ी लंबी है ठीट ठीट हें चल अब वहीं हो बैठा तुम्हें हो कि और यह महा काल हा मैया और वहीम देख रहे जए जब मह तो पीमताला रहीं गहीं नहीं मानी दन्मना आई गए ए महाकाल हा मैया मैंने जो तुमसे कहा था वो काम हो गया मैंने जो तुमसे कहा था वो काम हो गया मैंने तुमसे कहा था साथ घड़ा खून से भर कर देना साथ घड़ा तब तो महाकाल खड़ा हो गया काम परा बोला मैया सुनले हो मारी बात हम छे घड़ा भरी डारे हैं खोन से कहते घड़ा भईया छे घड़ा भरी गए हैं तो द्रोपती ने का फिर सात्वा घड़ा गड़ा भरे हैं छे अभी अमा तु दया कई देऊ तो मिलाई गर जो भी मा कहूं तो सतमाँ भरे मिलाई अगर जो भी मा कहूं तो सतमाँ भरे हैं अमाया छे घड़ा मारे खून से बने हैं और भी म की मैं तलोस में हूँ बस भी म मिल जाएं उनका सरकाट भी और उनका खून मैं घड़ा में भर करके तुम्हारे आवड़ा अब भी म मरे दादा अब तो मरे कैनी या तो मीटिंग हमरे रवदि लागी दादा या तो मीटिंग हमरें बदल लगी अब तो मरी गए अब ही लाई उनका चिंता रहाई पाउंद वावगी अब चिंता होई गई अब तो वाप दोगे तब भूला महाकाल मिलाई अगर जो भीम कहूं तो सत्वां भरी लें तब विचार किया भीमने अगर हम उतरी कि अच्छा कई से वहमाप्ठी मांगए अगर आप कर कोई काम भसा है तो छोटे मोटी अधिकारी की चक्ण ना परो नहीं तुम्हारी पहुंच है वुच्छ अधिकारी थे तो अगर तुम छोट मोट अपराची चपरासी चक्ण परें तो वहाँ तो घोस घोमा जाग पाउंच हुए कई खाम करा अगर तुसको मिले तो सारा खेल खतम तो भीम सोच रहें अगर महाकालक मिल हैं नीच नीचे उतर क अगर का करें हम अगर हम उतरी के जाए रहन है तो नीचे बैठा काल है अगर हम उतरे नीचे बैठा काल है अई जो हम काल खिले तो पहले हम का मारी के तुमान पहुंचन अगर हम नीचे बैठा काल हमारी के जो हम उतरी के तुमान पहुंचन